नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, काफ़ी समय से वीडियो नहीं आ पा रहा, तीन चार दिन से तो कुछ फैमिली इशू चल रहे थे, कुछ बिजी शेड्यूल चल रहा था, जिसकी वजह से मैं आप लोगों तक वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था, आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड कर पा रहा था। बट मेरी कोशिश रहती है कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाना और सही समय पर सही शेयरों को पिक करना और उनमें से आपको प्रॉफिट अर्न कराना। तो चलिए आज का जो शेयर है वो है JP power venture limited. Jaiprakash power venture limited के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखेंगे क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा जाने वाला आज का, क्योंकि इसको थोड़ा सा एनालाइज करना, क्योंकि कुछ समय से यानी वन वीक के टाइम से ही इसमें कुछ अपडेशन निकल के आ रही है और जेपी पावर फिर से मूवमेंट बना रहा है और कई लोगों के अपडेट देखने को मिल रहा है कि जेपी पावर अब मल्टीबैगर बनेगा या नहीं बनेगा। कई लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन हो चुके हैं जिस तरह से इसके अंदर मूवमेंट देखने को मिला है, यानी कि वन वीक के अंदर अच्छा खासा तेजी दिखा चुका है शेयर। अब इसके अंदर करना क्या है आपको और कितना चलेगा, ये कहाँ तक रहने वाला है, इन सब के बारे में बात करने बात करते हैं थोड़ी देर में आपको। देखिए जेपी पावर के अंदर हमने पहले भी मैंने आपको इसमें समय समय पर आपको अपडेशन दिया, जब इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट आया था तो जब भी मैंने आपको अपडेशन दिया था तो जब भी हमने इसे रिकवर करा था, तो अब फिर इसमें अगेन मूवमेंट बनाए तो मैंने सोचा आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है मूवमेंट बनने की वजह क्या है, चार्ट पे कहाँ मूवमेंट बन रहा है वो सब समझेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखेंगे और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो देखिए जेपी पावर के बारे में ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत तो है नहीं, कंपनी किस सेगमेंट के क्या काम करती है। अब देखिए जेपी पावर के अंदर आज ही के दिन यानी आज ही के दिन 27 अगस्त कुछ अपडेशन देखने को मिल रही है। इन्होंने अपना जो एजीएम इन्होंने अपडेट करी है, एजीएम की अपडेशन दी है इन्होंने, पूरा business मॉडल अपडेट करके दिया इन्होंने, पूरी अपडेशन देखने को मिल रही है कंपनी तरफ से, क्या क्या इनका आउटकम निकल के आया, क्या एजीएम था, कितने प्लांट्स है, ये पूरी अपडेशन कंपनी ने अपनी दी है, ठीक है। और कंपनी की तरफ से ये देखेंगे आज ही सत्ताईस अगस्त दो हज़ार बाईस, तो आज ही इस तरह की इनकी वीडियो कॉन्फ्रेंस एजीएम हुआ है, तो एजीएम के अंदर सारी अपडेशन इनकी देखने को मिल रही है। और इन्होंने जब इन्होंने ये भी अपडेट अपडेशन दी है कि इन्हों का जो रिमेन रह चुका है यानी शेयर ट्रांसफ़र वो क्या है, वो जो रिमेन रह चुके हैं जो अभी तक डिस्क्लोज नहीं करे हैं इस एजीएम के अंदर, वो इस ईयर फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस के वो हो जाएंगे बाईस सितंबर से लेकर चौबीस सितंबर के बीच में वो पूरे अपडेट हो जाएंगे। अब देखेंगे कंपनी ने एक सौ पिचासी पेज की पूरी अपडेशन दी है एजीएम के अंदर, ये देखिए किस तरह के, और कंपनी के अंदर इसके अंदर भी जो इन्होंने अपडेशन दी है इसके अंदर भी इन्होंने अपडेट किया है कि इन्हों को जब प्लांट के लिए अप्रूवल देखने को मिल रहा है, यानी जो तेज़ी इसमें देखने को मिली है वो वजह इसकी क्या है, इन्हों की जो खपत है वो बढ़ चुकी है और कंपनी का जो टर्नओवर है यानी जो मेगावाट जो बिजली उत्पाद करती है उसमें भी बड़ा देखने को मिल रही है, जिस तरह से कंपनी अनुमान लगा रही है, तो वो उन्होंने इसमें भी अपडेट किया है। और कंपनी ने पूरा डीप एनालाइज करके दिया। काफ़ी समय बाद कंपनी ने इस तरह की एजीएम अपडेट करी है, काफ़ी समय बाद कंपनी इस तरह की एजीएम अपडेट करके दे रही है, तो इसका मतलब कुछ तो इसमें बड़ा होने वाला है, तो इस वजह से इसमें शेयर के अंदर मूवमेंट देखने को मिल रहा है।
अब देखिए ये तो सारी अपडेशन देखने को मिली आज के दिन इसमें अपडेट होगा, ठीक है, एनुअल एजीएम इसका अपडेट हुआ, इन्होंने पूरा अपडेशन डाल दिया bse की साइड पे। तो अब मैं आ गया nse की साइड पे। देखिए nse की साइड पे 10 अगस्त को एक बल्क डील हुई थी, वो भी इनके security JP power venture security जो इनका सहारा india सहारा india सिक्योरिटी लिमिटेड के द्वारा जो इसमें बाइंग और सेल किया गया था। आप देख सकते हैं जो बाइंग हुई थी आठ रुपये अड़तीस पैसे पे बाइंग हुई थी और आठ रुपये उनतालीस पैसे पे सेलिंग हुई थी। तो इसके बाद से लोअर सर्किट लगा था, फिर से अप ट्रेंडिंग तब देखने को मिला, यानी 10 अगस्त के अंदर इसमें बल्क बाइंग हुई थी, उसके बाद से अभी तक इसमें कोई बल्क बाइंग देखने को नहीं मिली है। अब देखिए इसके अंदर आप इसका आज की आज की डेट में मार्केट कैप हो गया पाँच हज़ार दो सौ तिरालीस करोड़ रुपये का, stock पी चला इसका पंद्रह पंद्रह पॉइंट टू का, stock आर ओ सी चला सिक्स पॉइंट थर्टी एट परसेंट का, बुक वैल्यू इसके पंद्रह रुपये दो पैसे के, रिटर्न ऑफ इक्विटी अभी तक इसने दिया one point twenty seven percent का, और डिविडेंड कंपनी नहीं देती और फिर इसका फेस वैल्यू दस रुपये का। और बाकी इसका हमने क्वार्टर वन का रिजल्ट आया था उसमें पूरा डीप एनालाइज करके दिया था, और अब भी इसका क्वार्टरली जब रिजल्ट आया क्वार्टर टू का, जब भी हम इसे पूरा अपडेशन आपको देंगे। अब देखिए क्या देखने को मिला हमारे को कल के दिन इसमें क्या था। कल के दिन जीरो पॉइंट पैंसठ परसेंट की गिरावट लगा के बंद हुआ। काफ़ी समय के बाद ये करेक्टिव हो रहा है शेयर और काफ़ी अच्छा लेवल पे करेक्शन दिखा रहा है ये। देखिए ओपन होता सात रुपये पचहत्तर पैसे पे, हाई मारा इसने सात रुपये पचासी पैसे का, लो मारा इसने सात रुपये पचपन पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका ग्यारह रुपये पंद्रह पैसे का, फिफ्टी टू इसका तीन रुपये पचासी पैसे का। पाँच दिन के अंदर इतना चार परसेंट चल चुका है। मैंने बताया ना वन वीक के अंदर इसने अच्छी खासी तेजी दिखा चुका है। वन मंथ के अंदर साढ़े चौबीस परसेंट चल चुका है, यानी अच्छा खासा आउटकम दिखाया इसने वन मंथ के अंदर। सिक्स मंथ के अंदर साढ़े पाँच परसेंट, ईयर टू डेट के अंदर भी अभी तक ये पाँच परसेंट चल चुका है, यानी कि जो गिरावट का सिलसिले था वो ख़त्म होने की तैयारी पे है और शेयर अब चलने के मूवमेंट दिखा रहा है। और जिस तरह से कंपनी की तरफ से कोई अपडेशन देखने को मिले, जिस तरह से इनका ऑर्डर भी देखने को मिल रहा है, उस तरह से और आपको बता दें कि आने वाले टाइम पे ही पावर शेयरों के अंदर तेज़ी देखने को मिलेगी। ये तो इसका आउटकम है, देख सकते हैं चार पाँच दिन के अंदर अभी तक ये चार परसेंट चल चुका है, यानी अच्छी खासी तेज़ी दिखाई शेयर ने पाँच दिन के अंदर। अब चलते हैं इसका चार्ट, ये मैंने डेली चार्ट ओपन करने से पहले अपन चलते हैं इसका वीकली चार्ट देखते हैं। तो वीकली चार्ट पे क्या ट्रेंडिंग देखने को मिल रहा है वो समझते हैं। देखिए वीकली चार्ट पे डीप क्लीन ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। एक बीस वीक अच्छी खासी एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल जब बनी है इस वीकली चार्ट पे, और आप देख सकते हैं इस वीक के ऊपर ही अगस्त के ऊपर ही क्लोज करके गया, इस कैंडल के ऊपर सपोर्ट लिया बिल्कुल यहीं पे। और यहाँ पे देखिए एक राउंडिंग पैटर्न पूरा करेक्टिव हो रहा है, यानी कि इसमें 21 डेज के एवरेज 7 डेज के एवरेज क्रॉस करेगी तो इसमें और तेजी देखने को मिलेगी। और जो एक कैंडल बनी है यानी इन्वर्टेड हैमर कैंडल जो बनी है ये तेजी का दमखम दिखाती है। वीकली चार्ट पे एक अच्छा खासा इंडिकेशन देखने को मिला है और वीकली चार्ट पे भी शेयर अपने 100 डेज 200 150 एम के ऊपर जा रहा है और साथ ही साथ क्रॉस मूविंग भी होने को तैयार हो रही है। और यहाँ पे एक सपोर्ट लेके यहीं पे ही क्लोज हुआ है, एक अच्छा खासा लेवल दिखाएगा। देखिए जो इसमें गिरावट थी वो गिरावट खत्म हो चुकी है। वीकली चार्ट के अकॉर्डिंग ये अच्छा खासा करेक्टिव लेवल के बाद ये अब चलने को तैयार हो रहा है।
और जैसे क्रॉस मूविंग होगी वीकली चार्ट पे तो इसमें और तेज़ी देखने को मिलेगी। फिर वीक के अकॉर्डिंग ये नौ रुपये से पहले रुकने वाला नहीं है। वीकली चार्ट के अकॉर्डिंग इसमें नौ रुपये से पहले करेक्शन देखने को नहीं मिलेगी। अब चलिए समझते हैं इसका डेली चार्ट के अकॉर्डिंग। तो देखिए डेली चार्ट पे पहले आपको समझा दूं, एक पैटर्न समझ में आ रहा है, इसे बोलते हैं कप विद हैंडल। देखिए पूरा कप बना है, इसका हैंडल बनने को तैयार हो चुका है। और देखिए कल के दिन इसके अंदर भी एक इन्वर्ट एक हैमर कैंडल बनी है, बेरिश हैंडल का हैमर, बट ये डाउन गया, यानी ये सात रुपये पचपन पैसे पे ये फिर से सपोर्ट लिया इसने। देखिए ये कैंडल भी सात रुपये पचपन पैसे की वहीं पे इसने सपोर्ट लिया है। और रजिस्ट्रेशन फंसा हुआ है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फंसा हुआ है, रजिस्टर फंसा हुआ आठ रुपये चालीस पैसे का, बट ये सपोर्ट बाबा ले रहा है सात रुपये पचपन पैसे पे। और यहाँ पे देखिए एक सपोर्ट अच्छा खासा लगा हुआ है इसके अंदर एक सात रुपये चालीस पैसे का, वो सपोर्ट जल्दी से ब्रेक नहीं करेगा। और जब भी ये सात रुपये पचपन पैसे पे दो बार आके सपोर्ट ले चुका हूँ, वहाँ से रिबाउंड हुआ है शेयर, तो ये तेजी का दम कम दिखाएगा। क्योंकि इसमें जो गिरावट होती है, देखिए आप समझ सकते हैं जेपी पावर के अंदर जो लॉन्ग टर्म से investment investment करके बैठे हुए उनको पता है। तो इसमें जब गिरावट होती है तो अच्छी खासी गिरावट होती, चलता तो दो एक आधा परसेंट या एक परसेंट चलता है, बट गिरता है तो दो या तीन परसेंट गिरता है। बट अब ये जो गिर रहा है वो गिर रहा है zero point five percent, zero point one percent ऐसे गिर रहा है। ये गिर ज़्यादा नहीं रहा है, तेज़ी की तरफ ज़्यादा जा रहा है। और जो इसमें हैंडल बना, यानी कि शेयर ने हाल हाल ही फिलहाल में इसने 21 डेज़ के एवरेज मूव ने हाल ही फिलहाल में 150 डे के एम एम ए को क्रॉस करा है। और ये देखिए शेयर अपने अप ट्रेंड की तरफ चल रहा है, hundred days two hundred one fifty M A के ऊपर चल रहा है। साथ ही साथ आर एस आई भी हमारा 55 के अबव चल रहा है। और इसमें देखिए अब आपको करना क्या है, इसमें एक सपोर्ट तो लगा चार सात रुपये पचपन पैसे पे रिबाउंड हुआ, देखिए यहीं पे एक सपोर्ट ले इसी कैंडल पे, फिर से इस कैंडल पे तेजी का दमखम फिर से दिखाएगा। तो आपको करना क्या है, अगर आपके पास है तो बिल्कुल होल्ड रखिए, बिकवाली की बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करेंगे। थोड़ा PennyShare की तरह ट्रेड करता है, थोड़ा स्लो मूविंग रहता है, बट यहाँ पे तेजी के दमखम देखने को मिलेंगे आपको। अगर ये जितनी आठ रुपये के ऊपर क्लोज हो गया तो वहाँ से फिर ये दस रुपये के लेवल से पहले रुकने वाला नहीं है। अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, बिकवाली की जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करेंगे। सात रुपये पचपन पैसे के स्टॉप लॉस से अभी भी आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा सात रुपये चालीस पैसे तक का स्टॉप लॉस आप लेके चल सकते हैं, क्योंकि सात रुपये चालीस पैसे पे अच्छी खासा सपोर्ट इसमें लगा हुआ है। तो आपको क्या करना है, सात रुपये चालीस पैसे का स्टॉप लॉस से बाय करिए, दस रुपये से पहले इसमें निकलने की बिल्कुल कोशिश नहीं करेंगे, क्योंकि अगर ये आठ रुपये के ऊपर क्लोज हुआ तो डेफिनेटली ये और अप ट्रेंड दिखाएगा, और जब ये दो डिजिट में जाएगा तो और भी इसमें अप बाइंग देखने को मिलेगी। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.